हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल टू you all. और मैं विनय अत्री स्वागत करता हूँ आप सब लोगों का हमारे इस इनिशिएटिव में, जिसमें आज हम बात करेंगे एक नए कंसेप्ट के बारे में। और प्रोबेबली ये हमारी लास्ट वीडियो हो सकती है इस चैप्टर की। इसके बाद एक वीडियो I think हमें बनानी होगी, कुछ मिसलेनियस टॉपिक्स हैं आ, तीन चार जो छोटे छोटे रह गए हैं, उनके बारे में हम डिटेल में बात कर लेंगे उस एक वीडियो में। आज हम जो कंसेप्ट बनाने कंसेप्ट के बारे में जो बात करने जा रहे हैं that is PEDIGREE ANALYSIS. तो PEDIGREE ANALYSIS क्या है, सबसे पहले हमें ये समझना है। तो PEDIGREE ANALYSIS की बात हम स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग मच टाइम। देखिए, PEDIGREE ANALYSIS का सिंपल आप समझने की कोशिश कीजिए कि एक फैमिली है, ठीक है ना। मान लीजिए ये आ, जो है फादर हैं, ये मान लीजिए ये मदर, एक मिनट एक मिनट इसको ज़रा हम दोबारा से आ, बना लेते हैं, एक सेकेंड एक सेकेंड बस आप मुझे टाइम दीजिए। Yes, okay, so let's get started with the concept. यहाँ देखिए, तो मान लीजिए ये जो है फादर हैं, ठीक है, और यहाँ जो है मदर है। अब ऑब्वियसली इनकी जो है आगे की प्रोजेनी होगी, ठीक है, यानी कि इनके जो है चाइल्ड होंगे, चिल्ड्रन होंगे। तो मान लीजिए यहाँ पर जो है डॉटर है और फिर से एक डॉटर है और एक जो है सन है, ठीक है। फिर मान लीजिए ये जो सन है इनकी फर्दर जो है मैरिज होती है, तो इन सन की जो है वाइफ होंगी और फिर वाइफ के बाद इनके भी जो है फर्दर चिल्ड्रन होंगे। इसी तरह same in case of daughters, ठीक है। सो ये जो फैमिली है, अब तो ये जो फैमिली ट्री या डायग्राम जो बन गया है, इस फैमिली ट्री में या डायग्राम में हम क्या देखेंगे, कुछ ट्रेट्स, कुछ कैरेक्टर्स, कुछ जेनेटिक कैरेक्टर्स या जेनेटिक ट्रेट्स वो जो है इस जनरेशन में फ्लो करेंगे, ठीक है ना। या तो वो करेंगे या फिर वो नहीं करेंगे, ठीक है। कुछ ट्रेट्स जो हैं वो यहाँ से यहाँ फ्लो करेंगे, ओरिजिन होंगे, फ्लो करेंगे, ठीक है। और हम क्या कह सकते हैं कि वो रुक भी सकते हैं कहीं पर और वो कंटिन्यूसली फ्लो भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ऐसी एक स्टडी, ऐसी एक स्टडी को, किस चीज़ की स्टडी, जेनेटिक ट्रेट्स की स्टडी जो कि कुछ जनरेशन्स तक रहती है एक फैमिली में, एक ह्यूमन फैमिली में, उसी की स्टडी को हम क्या कहते हैं, PEDIGREE ANALYSIS. दोबारा समझते हैं कि मान लीजिए कोई कैरेक्टर यहाँ पर था, ट्रेट यहाँ पर था फादर में, वो फादर से इस डॉटर में गया, लेकिन वो ट्रेट इस डॉटर में और इस सन में नहीं गया। फिर इस डॉटर से वो ट्रेट जो है वो फर्दर आगे बढ़ता है और मान लीजिए इसके सन में जाता है लेकिन इसके डॉटर में नहीं जाता, फिर वो सन से आगे। तो इस तरह से जो फैमिली में एक इस फैमिली डायग्राम है, इस ट्री में जो एक जेनेटिक ट्रेट का जो फ्लो हो रहा है, ठीक है ना, उस चीज़ को हम क्या बोलते हैं, उसकी स्टडी को हम क्या बोलते हैं, PEDIGREE ANALYSIS. तो that is what mentioned here, study of inheritance of a genetic trait in several generation of a human family in the form of family tree और डायग्राम, फैमिली ट्री डायग्राम, ठीक है। और ह्यूमन जेनेटिक्स में ये एक बहुत स्ट्रॉन्ग टूल है, ठीक है ना, जिससे कि हम यूज करते हैं ट्रेस करने के लिए एक पर्टिकुलर ट्रेट को, किसी एबनॉर्मेलिटी को या किसी पर्टिकुलर डिजीज या डिसऑर्डर को, ठीक है, उसको ट्रेस करने के लिए कि वो कहाँ से ओरिजिन हुआ, कहाँ गया, ठीक है ना, कहाँ पर वो रुका, किस तरह से उसका पैटर्न क्या है फ्लो करने का, तो वो सब चीज़ें हम यहाँ पर, तो उसी सारे, उसी सभी स्टडी को, उसी INHERITENCE की स्टडी को हम क्या बोलते हैं, PEDIGREE ANALYSIS। Now, now comes the advantage. क्या एडवांटेज है PEDIGREE ANALYSIS का, जो हम आगे, अ, जो है कंसेप्ट बनाएंगे, जो पूरे तरह से हम ट्री, जो इस ट्री को बनाएंगे, तो इस ट्री से जो है क्या कंसेप्ट बनेंगे। देखिए सबसे पहले तो क्या है, जेनेटिक काउंसलिंग में मदद करता है। जेनेटिक काउंसलिंग, अ, में मदद करेगा, जिसकी वजह से, वजह से क्या हो पाता है कि हम डिसऑर्डर्स को अवॉइड कर पाएंगे। इसका क्या मतलब है, देखिए सबसे पहले आप काउंसलिंग का मतलब समझिए। देखिए काउंसलिंग का मतलब क्या होता है, काउंसलिंग का मतलब होता है कि ऐसी कोई चीज़ जो हमें एक डायरेक्शन या एडवाइस प्रोवाइड करे टू टेक अ डिसीजन। एक डिसीजन लेने के लिए हमें कोई डायरेक्शन प्रोवाइड करे, कोई प्रोसेस। तो जेनेटिक काउंसलिंग ऐसा ही एक प्रोसेस है जिससे हमें एक एक्शन या एक जो है डिसीजन लेने में जो चीज़ मदद करती है, मतलब ये जेनेटिक काउंसलिंग हमें एडवाइस करती है। जैसे फॉर एग्जांपल मान लीजिए, अ, शादी से पहले, मान लीजिए if a person wants to marry, तो उसे क्या करना होगा, उसे जो है अपनी PEDIGREE ANALYSIS जो है करवानी होगी, ठीक है। यानी कि यहाँ से PEDIGREE ANALYSIS से क्या पता लग जाएगा कि कोई जीन, कोई ऐसा करेक्टर या कोई ऐसा जीन जो कि अच्छा नहीं है, ठीक है ना, is not fit for that particular kind of human being या इंडिविजुअल या उसकी आने वाली जनरेशन के लिए, तो उस जीन का यहाँ पर पता लग जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो वुमेन होगी जिससे, या फीमेल होगी जिससे ये बॉय जो है वो शादी करने वाले हैं, तो यहाँ पर ये शादी को क्या किया जा सकता है, इसको रोका जा सकता है, इसको अवॉइड किया जा सकता है, ठीक है, इस तरह से। तो यहाँ पर क्या होगा, इस चीज़ से हमने क्या एक एक्शन ले लिया, ठीक है ना, इससे और इस जेनेटिक काउंसलिंग, काउंसलिंग से। तो जैसे मान लीजिए कैरियोटाइपिंग से आप कर सकते हैं, या जीन डिटेक्ट, आप किसी डिसऑर्डर को डिटेक्ट करना चाहते हैं तो PEDIGREE ANALYSIS से आप डिटेक्ट कर सकते हैं कि अब ये जो डिसऑर्डर है वो कैसे आगे बढ़ेगा या अभी है कि नहीं, तो उस सब प्रोसेस में मदद करता है। सेकंड, कोई भी एक ट्रेट है उसका ओरिजिन बताता है कि वो कब ओरिजिनेट हुआ था, ठीक है ना, कैसे ओरिजिनेट हुआ था और उसका फ्लो का पैटर्न क्या है, ठीक है, एक फैमिली के अंदर उस पर्टिकुलर ट्रेट का। फिर ये भी हेल्प, इस चीज़ में भी हेल्प करता है कि कोई जेनेटिक डिसऑर्डर जो है उसका INHERITENCE पैटर्न क्या है। कोई भी जेनेटिक, जैसे हमने जितने भी, अम, डिसऑर्डर्स के बारे में बात की, फिनाइल केटोनूरिया था, एल्केप्टोनूरिया था, सिकल सेल एनीमिया था, ठीक है ना, इस तरह के टेसेक्स था, कितने सारे डिसऑर्डर्स के बारे में उन्होंने detail में बात की जो क्रोमोसोमल और जेनेटिक डिसऑर्डर्स के बारे में, तो उनको, उनके INHERITENCE को भी ट्रेस करने में मदद करता है ये PEDIGREE ANALYSIS।
आफ्टर दैट कुछ ऐसे हार्मफुल इफेक्ट्स को भी बताता है, ठीक है ना, जो किससे अराइज होते हैं, मैरिज से। और वो मैरिज किससे है, between the close relatives. Close relatives में हम तभी तो ऐसा होता है ना कि जनरली हमारे में कहा जाता है कि भाई आ, ये इस गांव से जो है शादी, इस गांव की गांव में शादी नहीं होगी, क्योंकि मे बी एक जो है रिलेटिव कहीं ना कहीं रिलेशन बन सकते हैं, ठीक है, वो चीज़ है, ठीक है। फिर दूसरी चीज़ क्या है कि कई बार हम हम अपने रिलेटिव्स में भी शादी नहीं करते, लेकिन इंडिया के बहुत सारे पार्ट्स में ऐसा भी होता है आ, आ, कि वहाँ पर क्लोज रिलेटिव से शादी कर ली जाती है। जैसे फॉर एग्जांपल मामा जो होता है, अंकल, वो अपनी भांजी से शादी कर लेते हैं, ठीक है। साउथ इंडिया में कुछ जगह पर ऐसा है, ठीक है। और उसके बाद आप देख सकते हैं कि कुछ ऐसे आ, मतलब ऐसा होता है कि कज़न्स में शादी हो जाती है। तो वो सब जो शादियां हैं, ये जो मैरिजेस हैं, इनके कुछ हार्मफुल इफ़ेक्ट्स होते हैं, मतलब इसके पीछे साइंस है, इसके पीछे BIOLOGY है। तो उसी की वजह से जो है क्लोज रिलेटिव्स में शादी को जो है क्या किया जाता है, अवॉइड किया जाता है, ठीक है। उसके बाद मेडिकल रिसर्च, ऑब्वियसली जितने भी नए नए डिसऑर्डर्स आ रहे हैं तो उनमें मदद करता है, तो उसके लिए जो रिसर्च करते हैं उसके लिए एक बहुत अच्छा रॉ मटेरियल प्रोवाइड करता है PEDIGREE ANALYSIS, ठीक है। तो ये सब इसके अभी जब हम नेक्स्ट वीडियो में जब हम कंसेप्ट्स की बात करेंगे, कुछ क्वेश्चंस की बात करेंगे, तो आपको ये एडवांटेजेस और ज़्यादा अच्छे से समझ में आ पाएंगे, ठीक है। सो, एक अब छोटा सा एक और चीज़ रह जाती है PEDIGREE ANALYSIS में कि ये PEDIGREE ANALYSIS में किस तरह कौन से सिंबल्स वगैरह का हम यूज़ करते हैं। तो ये कुछ सिंबल्स हैं, जब हम ये चार्ट या डायग्राम बनाएंगे तो उन सिंबल्स का यूज़ करेंगे, rather than writing the names like male female, इस तरह लिखने की बजाय हम इन सिंबल्स का यूज़ करेंगे। जैसे for female we will use this symbol, ठीक है ना, circle, and for male will use this symbol like square, ठीक है। और सेक्स नोट स्पेसिफाई, मतलब जहां पर सेक्स अनस्पेसिफाइड होगा वहां पर हम ये सिंबल यूज करेंगे। अफेक्टेड जो फीमेल होंगी उसमें ये सर्कल जो इसको हम फिल कर देंगे तो इस तरह का सिंबल हो जाएगा, और मेल के केस में हम इसके स्क्वायर को फिल कर देंगे। कैरियर्स, क्योंकि ऐसा नहीं होगा ना कि हमेशा डिसऑर्डर जो है, जैसे हमने बात भी की थी कि कई बार जो डिसऑर्डर है वो जो है अफेक्ट नहीं करता है, वो सिर्फ कैरियर ही बनाता है मेल या फीमेल को, तो आधा जो है शेडेड रीजन होगा और आधा ब्लैंक रीजन होगा, both in case of male and female, ठीक है। Then female carrier for X linked recessive gene, तो एक्स लिंक्ड आप जानते हैं कि मेल कैरियर तो यहाँ पे हो नहीं सकते, मेल तो अफेक्टेड ही होंगे, ठीक है ना, वो तो डिजीज्ड ही होंगे, तो यहाँ पर जो फीमेल कैरियर होंगी उनको हम इस तरह से दिखा सकते हैं, लेकिन वो एक्स लिंक्ड रिसेसिव जीन के केस में हम दिखाएंगे। देन मेटिंग और रिप्रोडक्शन के बीच में हम ये है, ये फीमेल एंड मेल के बीच में मेटिंग रिप्रोडक्शन। यहाँ पर अगर दो लाइंस आ जाए तो इसको हम बोलते हैं कॉन्सन, कॉन्सन जूनियस, कॉन्सन ग्यूनियस बोलेंगे एक्चुअल में, और यहाँ पर ये स्पेलिंग आई थिंक गलत है, N E O U S होगा, तो ये कॉन्सन ग्यूनियस हो जाएगा, ठीक है। कॉन्सन ग्यूनियस मेटिंग का मतलब क्या होता है कि जहां पर खून के रिश्ते में मतलब रिप्रोडक्शन हो जाता है बिटवीन द क्लोज रिलेटिव्स, ठीक है ना, खून का रिश्ता जहां पर होता है, तो कॉन्सन ग्यूनियस जो है उस मीनिंग का मतलब होता है खून का रिश्ता। नेक्स्ट जनरेशन, ये नेक्स्ट जनरेशन का सिंबल है, यहाँ पर मेल पार्टनर, यहाँ पर फीमेल पार्टनर, एंड देन यहाँ पर न्यू ऑफस्प्रिंग या प्रोजेनी। आफ्टर दैट यस, ये वाला जो सिंबल है ये मदर, फादर एंड इनके जो ये चाइल्ड हैं, तो यहाँ पर ये इस तरह से जब हम दिखाएंगे, देखिए नॉर्मली हम कैसे दिखाएंगे कि ये जैसे, जैसे हमने यहाँ पर दिखाया आपको, ये देखिए फादर है, ये मदर है, ठीक है, फादर मदर, और यहाँ पर जो है सन या डॉटर में से कोई भी, ठीक है। तो हमने ये जो राइट एंगल पे बनाई है लाइन, लेकिन यहाँ आप देखिए यहाँ पर राइट एंगल पे ना बनाकर हम इस तरह से बना रहे हैं, दो लाइन बना रहे हैं। और वहाँ पर भी अगर हम, यहाँ पर भी अगर हम दो बनाते हैं तो वो कुछ इस तरह से बनाते हैं, ठीक है ना, ये इस तरह से। भाई अगर मान लीजिए जैसे दो हैं, दो बच्चे हैं, एक सन है एक डॉटर है, तो इस तरह से दिखाते हैं। यहाँ पर हम इस तरह से ना दिखाकर ये वी शेप लाइंस में बनाते हैं। तो ये जो है ये इस चीज़ का प्रमाण है या इस चीज़ को शो करता है कि यहाँ पर जो ये फीमेल है, यानी कि ये जो गर्ल चाइल्ड है और ये जो बॉय चाइल्ड है, ये दोनों कैसे हैं, ये दोनों नॉन IDENTICAL TWINS हैं। ट्विंस तो हैं बट नॉन IDENTICAL TWINS हैं। नॉन IDENTICAL TWINS कौन से होते हैं, जहाँ पर दो स्पर्म और दो जो है एग, इनके बीच में जब फ्यूजन होता है ना, दो sperm from the male partner and two eggs from the female partner, तो दोनों जो बनते हैं वो हम उन्हें क्या बोलते हैं, DIZYGOTIC TWINS भी बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पर दो जाइगोट्स बनेंगे ना, ठीक है। तो ये हो गया आपका नॉन IDENTICAL TWINS और dizygotic twins. Then comes this thing, और यहाँ पर हम जब लाइन बना देते हैं तो हम बोलेंगे भाई ये जैसे मान लीजिए दो गर्ल चाइल्ड हो गई तो MONOZYGOTIC TWINS, IDENTICAL TWINS जिनको हम बोलते हैं। इसमें क्या होता है कि जाइगो एक ही स्पर्म होता है, एक ही एग होता है, जाइगोट भी एक ही होता है, लेकिन जाइगोट फिर जो है इक्वली उसमें क्लीवेज हो जाती है, यानी कि 23 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम इधर आ जाते हैं और 23 पेयर ऑफ क्रोमोसोम इधर आ जाते हैं, ठीक है। जो क्लीवेज होती है वो इक्वल हो जाती है, तो दो जाइगोट बन जाते हैं तो दो आइडेंटिकल, क्योंकि इनमें तो एकदम सेम स्पर्म और एक ही स्पर्म था और एक ही एग था, तो जो, आ, जो क्रोमोसोम्स होंगे या जो जीन्स होंगे, ठीक है ना, वो सब सेम होंगे, आइडेंटिकल होंगे। तो इस वजह से जो जीनोटाइप होगा जब वो आइडेंटिकल है तो ऑब्वियसली फिनोटाइप तो आइडेंटिकल होगा ही। यहाँ पर ये जो एडॉप्टेड चाइल्ड का है और ये डिजीज्ड या डिजीज्ड के कारण जो डेथ हो चुकी है उसका है सिंबल, ठीक है। तो इतना ही आज की वीडियो में इतने ही हमने सिंबल्स देखे और हमने PEDIGREE ANALYSIS का कंसेप्ट समझा। नेक्स्ट हम कुछ नेक्स्ट वीडियो में क्वेश्चंस करेंगे और तीन, तीन चार जो है जिस तरह के क्वेश्चंस आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होते हैं उन एग्जाम्स पॉइंट ऑफ व्यू वाले क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। एंड then उसके बाद एक वीडियो में हम तीन चार मिसलेनियस कंसेप्ट्स के बारे में डिस्कशन कर लेंगे जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है और कंसेप्ट मेकिंग में भी वो आपकी और ज़्यादा हेल्प करेंगे जेनेटिक्स में। So till then bye, take care, thank you, thank you very much. Yes, before you know leaving this channel I would like to tell you something. सबसे पहले आप क्या करेंगे कि कुछ बच्चे पूछते हैं कि नोट्स कहाँ से डाउनलोड किए जाए pdf और ppt फॉर्मेट में, तो वो आप डाउनलोड कर सकते हैं मेरे TELEGRAM channel से, और उस TELEGRAM channel का नाम है BIOLOGY GYAN by Vinay Tri। TELEGRAM channel का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। सो, uh, और आप मेरे चैनल को भी जो है ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है, for getting the updates. So till then bye, take care, thank you, thank you very much.